में आव जी शुरू करने अपनी में आज के वेलुईशन और हमने इन्वेन्ट्री वैलुएशन में जो बाते कि थी वो क्या-क्या बाती थी जो हमने इन्वेंटर्य के लिएनल में जो सका है से कहते हैं यह सारी सब्सक्राइब्स haod लास्थ घा था शos không dieta तो उलमेंटरी वडियोंचन हमें चाहिए की इयर एंडपी यह उर्म oc को दालना होता है और वहां पर लोगी सित्मेंट ह greatly अगर फीफो उसक civic लीफो बेशिस पर वेलवेशन हो और अगर यही वेलवेशन हमारा फिर किस पर एवरेज वेटे डैवरेज बेसिस पर और फिर बात हो कभी अगर किस पर बैटे डाफ ने मिलें बात की ती कौन सि किसीले बोल रहा हूं जो नए बच्चे भी जा सातमें जुड़े हैं एक तो और इसके बाद हमारी कहानी आगे बढ़ी थी और मैंने आपको बात आपसे बात की थी क्या एक लास्ट मैथड एड़े से से स्पाइस यह मैथड हम लोग पढ़ चुके हैं फिर आके बढ़े तो हमने देखा कि इन्वेंटरी की वेलवेशन का क्या तरीका होता है जी हम जो पढ़ते हैं इन्वेंटरी वेलवेशन क्या हर जगह पर पोस और नर्वी विच्चेवरी लेस नहीं लगता है तो वहाँ पर क्या था बेटे वहाँ पर था ये कि अगर फिनिश गूड्स है तो उसका वेलवेशन कैसे होगा working progress of finished goods का valuation मतलब यह lower of course और नर्वी वाला funda हर जगे पे नहीं लगता finished goods और working progress के case में क्या होगा यह funda लगेगा यह method लगेगा post और नर्वी which every less लेकिन raw material के case में जो valuation है उसमें post और नर्वी which every less नहीं वहाँ पे क्या होता है वहाँ पे वैल्यशन डेपेंड करता था किस बात के उपर कि इसके पिता जी का क्या हाल चल रहा है कि नहीं यह जैनि कि अगर और है उससे ज्यादा पर नहीं कर रहा है कुन से वाली बात कर रहा हूं में यह वाली अगर वह लोज जनरेट नहीं कर रहा है तो किस पर वेलुएट होगा वेटे रोमेटरियल कोस्ट पर और अगर वह लोज जनरेट कर रहा है यह वाला किस वह लोज कब जनरेट करेगा जी अगर फिनिश गुट्स का सेस्ट उसकी ट कि उसके पिता जी खूंक की आंसुरो हो रहे हैं तो फिर यह भी रोना शुरू कर देगा और यह किस पे वैल वेट होगा वेट होगा रिप्लेस्नेट प्राइश यहाँ पर क्या था है यहां पर दोनों में फर्क्थ जाधा जी पहली बात तो को सो इंगरन विचे फिर वहाँ पर बात होती है net reliable value खरीदने के अंगल से बात होती है कहां पर raw material में raw material में बात होती है replacement price आज अगर मैं किसी inventory को replace करता हो तो मुझे market से खरीद के लेके आना पड़ेगा उस inventory को raw metal को और खरीद के लेके आऊंगा तो कितने का आएगा वही है हमारा replacement price बार-बार मत कहलवाना रितू अंटू स्वयम शिष्ट्री हाजी चलिए next point इसके बाद में फिर हमने क्या पड़ा मैंने आपसे बताया था कि यह सारी बात कि किस ने हमें तिखाई हैं जी सीए इंटर में यह सीए में इंटर में जब भी हमारी यहीं स्टेज होगी वहां पर हमें यह अकाउंटिंग सेंडर्ट तूर्स यही बात बता रहा होता है जो मैंने आपको लिखाई थी कि फिनिश गूट्स वर्कीन प्रोग्रेस और अगर ज्यादा है तो पर वैलवेशन होगा फिर मैंने बात किती आपसे वैटे रोव मेट्री की जो कोस्ट है रोव मेट्री की कोस्ट हम कैसे डिसाइड करते थे हम सीधा आंग बन करके फीफो लीफो एवरेवेटी रेवरेवे मसे तो हम कहते थे अआज साब काया नहीं क्लास में चलोगी जीसको तो आदा थी कोल्डिंग की लग गई हो दूद मी पिएगा और जिसको दूद की आदा थे वो पीने लगते तो बेटे अब जैसे महक है सिस्टी है कि दोनों बच्चे दूद पीते हैं अब भी चोटे बच्चे हैं और बाकी जो बच्चे हैं वो थोड़ा सा बड़े हो गए ह वो क्या करते हैं वो कोल्डिंग में पीने लगते हैं बेटा ध्यान से अरितु रित्यों का तो अभी पता चलेगा आरेन तो भाई सब्सक्राइब है और तो मैं यह कह रहा हूं बेटे ध्यान से कोस्ट की बात करें इन्वेंट्री नोट इंटर्चिंजिबल मत्तब बताओ यानि कि एक इंवेंट्री दूसरी इंवेंट्री की जगए यूजिबल है क्या नहीं लो बाई शेटान का नाम जैके शैतान हाजे तो चोटे बच्चे को दूद के बज़ाएं नहीं पिलाए जा सकती यह बेटे इंटर चेंज बन नहीं होते हैं तो क्या होता वहां पर यह जो स्पेसिफिक को स्मेथड है उसकी को स्पेसिफिक लिए अलग से फाइंड आप करनी होती है अच्छा यानि वहां पर फीफो इंटर चेंजबल है जैसे गाएं के दूद की बज़ाएं भैंस का दूद ठीक है हाँ पैपसी के बज़ाए थामसब चल जाएगी तो इसे केस में जो हम कोज करते हैं तो दो मैठड़ है एक है नौन हिस्टोरिकल और एक है हिस्टोरिकल सीए इंटर में अगली स्टेज है और बाकी सारे में आपसे कभी कभी क्या होगा आपको अर्ली स्टोक टेकी मिलेगी क्या मतना आपको inventory मिलेगी balance sheet date से पहले की, balance sheet date से पहले की, next, और हमें find out कौन से चाहिए बताओ बैटे balance sheet बनाने के लिए balance sheet date, तो हमें अगर balance sheet date से पहले की inventory मिली हुई है, तो हम क्या करेंगे balance sheet date और इस early date, मतलब इस वाली date के और balance sheet date के दोनों के बीच में जो परचेज हुई है, वो जोड़ देंगे, और जो sale हुई है, वाली inventory की cost हटा देंगे, तो कहां पहुच जाएंगे हम लोग balance sheet date की inventory पे, ठीक है रितिका, बड़ा असरी है रितिका, शेतान, inventory वाली class में तो तुम थे ही नहीं, है न, चलो, अभ हमें पहुचना किस पे, balance sheet date वाली inventory पे, तो कैसे पहुचेंगे, balance sheet date से लेकर के पंदरा अपरेल, जो late stock taking की date है, उन दोनों के बीच में जो हमने माल खरीदा, उसको जोड़ने के बाद ये वाला माल आया हुआ होगा, कि नहीं होगा, बोलो, अगर हमें ये पता है, अगर हम हमें क्या ढूंडना है, ये वाला ढूंडना है, balance sheet date वाला, तो हम क्या करेंगे बताओ, यहां इन दोनों date के बीच में जो माल परचेज वाप, उसको जोड़ने के बाद ये closing वाला होगा, अठारा सुन, तो हम घटा करके वापस आये थे, जो base दे उसको जोड़के वापस पिछली class तक हमने यहां तक बात की थी, और एक अगला topic मैंने सिर्फ लिखा करके आपको छोड़ा था, क्या, जिसका नाम है, क्या नाम है बिटा, जिसका नाम क्या है, perpetual inventory system and periodical inventory system, अगर मैं यह कहूं कि अब हमारे class आज की शुरू हो रही है, तो गलत नहीं होगा, क्योंकि यहां तक ही जो बाते थी, हमारे पिछली चार class की बाते थी, तो सारे बच्चे ध्यान देंगे, जो बच्चे first time जुड़े में हमारे साथ एक दो बच्चे, वो भी ध्यान दें, इस चीज़ को उनको भी समझ में आ सकता है, अगर उन्होंने बस थोड़ा सा ध्यान से सुना पैन में चलाना में अंटु जो आप एन्यूटी वाले बात आप पूछ रहे होना, एन्यूटी वाली बात पीटे हम अलग करेंगो, पार्टनर्शिप का डाउट है, अच्छा, एक बार नोट दिखाना, इन्वेंट्री नोट इंटर्चेंजिबल का, अंटु मैं आपको भ जुरू करते हैं, बेटा, परपिच्वल का मतलब क्या है, लगाता, परपिच्वल का मतलब क्या है, बुलो, लगाता, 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 यानि कि इसका मतलब क्या है, बेटा, देको जरा, यह हमारा एयर है, बच्चो, कम्प्लीट एयर, यह हमारा कम्प्लीट एयर है, और पर हर महिने 1,2,3,4,5,6,7,8,12,10,11,12, 12-12 महिने तक लातार स्टोप की डिकोर्डिंग की गई है। यहां पर जो स्टोप की डिकोर्डिंग की जाती है यहां पर एक सिस्टम है इन्वैंटरी मेंट्रीन करने का जिसका नाम क्या है पैते स्टोर स्टोर लेजर सिस्टम क्या है स्टोर लेजर सिस्टम को यह मत करना है स्टोर पेपर सीजन खेलना शुरू कर दें पता चाला दूनी में ऐसी आते हैं स्टोर पेपर सीजन स्टोर लेजर सिस्टम वो नलायक होगा जो खेलना शुरू कर देगा वो शुरू हो जाएंगे एक दम दनादन दनादन वीटे स्टोर लेजर सिस्टम यहां पर जो सिस्टम होता वो क्या होता है स्टोर लेजर सिस्टमू और यह सारे सारएक्जमपल हमारे स्टडी मॉडिुल बैं ठीक है या पास्रेक democratic किस चैप्टर में एक काम जुरूर होगा जी मैं सारे कोशन आपको लिखके ही कराऊंगा है आए तो एक एक्जामपल लिखते हैं जी सबसे पहले हैडिंग डालो एक्जामपल नंबर बन है तो सहरे है परपिशवल का करा रहे हो जी आप टार रहे हो एक्जामपल नंबर eman करा और मैं इस कोशन्त को आपको दोनों मैधर से किसे कराऊंगा दोनों मैधर से किसे कराety है सबसे पहले कोशन यहां पर लिखना है आएगे जी हाजी लिखिए बैटे मेरे साथ साथ में एक कोशन लिखिए लोड़ी डिटेल्स ओफ ओल गुट्स परचीज़ एंड शोल्ड गिविन एज अंडर मेटा कोशन जुरूर लिख लेना जो बच्चे फर्स टाइम जुड़ेना है ना सुलीशन पर मत भ्यांग देना सुलीशन आपको यह तो फोटो कीच लेना या मैं आपको पीडिया बेज हो कोशन लेकिन लिखना है कि आओ जी कुछ हमें डिटेल दे रखी है और क्या पूछ रहा है क्वेश्चन है क्वाइंड आउट क्लोजिंग इनवेंट्री कोस्ट पूरे चैप्टर को इसी एक्जाम्पल में रगड़ दूँगा इंता मत करना होगा यह आप ही के स्टेडि मैट के दो क्वेश्चन को मिक्स करके कोशन बना है तो ज्यान से यहां पर कुछ डेट दे रखी है नमबर बन डिटेल्स ओफ परचीज आपको यहां पर दे रखी है को डिटेल ओफ परचीज आपको कोशन ने दे रखी है और यहीं पर बराबर में कोशन ने एक और चीज़ डिटेल आपको दे रखी है डिटेल्स ओफ सोल्ड बेटा एक्जाम में कोशन आया तो इससे ज्यादा नहीं आएगा बस इस कोशन को कर ले हम तक सीधा एक्जाम का कोशन अपना तयार बताओ सर्फ फटा फट कराओ बेटे कोशन में हमें डिटेल दे रखी है क्या एक तो डेट दे रखी है एक क्वांटिटी दे रखी है और यहाँ पर हमें रेट पर यूनिट भी दे रखी है क्या क्या दे रख यहां एक त मिडेट दे रख किया है quantities दे रखी है और rate per unit दे रखा है यह हमें question ने detail यहां पर दे रखी है यह किस चीज की detail है sir मैटा यह है purchase की किस-किस date में कितनी quantity किस-किस rate में question में दे रखे है business man ने खरीदी आओ मेरे बच्चों आओ यह date कुन सी है जी सबसे पहली है मैटे December 4 फिर है December 10 फिर है पेटे December 11 फिर आपका December 19 और यह सारी बाते कौन से है बेटे 2022 मैं 2022 की साब से करा रहा हूं नेक्स अगली डेट क्या है पेटे December दोजार अठाइस सोरी दिसम्बर अठाइस कितनी कौन्टिटी बेटे 900 क्वांटिटी यहाँ पर खरीदी पचास के रेट पेटे 50 रुपे पर क्वांटिटी के हिसाप से आपकार नेक्स अगल दिसम्बर दस चार सो कॉंटिटी या खरी दी पच्पन रुपे पर कॉंटिटी के हिसाब से तीन सो कॉंटिटी या खरी दी पच्पन रुपे पर कॉंटिटी के हिसाब से दो सो कॉंटिटी या खरी दी साथ रुपे पर कॉंटिटी के हिसाब से और बेटे 800 quantity या खरीदी 47 उपेपर quantity के साफ से अगर मैं तुमसे कहूं कि total कितना होगा बेटे तो टोटल जो quantity खरीदी overall 2600 quantity हैं जो खरीदी अब बात करते हैं जी quantity sold की जब मैं बात करता हूं sold की बताओ बैटे किसी को हम कच्चे माल खरीद के बेश सकते हैं क्या बोलो नहीं न तो यानि कि अगर question में आया quantity purchase and quantity sold तो इसका मतलब क्या है question finish goods purchase कर रहा है और finish goods sale कर रहा है सीधी सी बात है बताओ बैटे पकाना आईए कभी गए हो दुखान पर कि कच्चे वाली टोफी दे देना बताओ दुखान दर आपको कच्ची टोफी देगा कभी हमेशा टोफी देगा तो फाइनल टोफी देगा यह है का यह ले पकड़ यह बूरा है यह चोकलेट है और यह इसका टोफी का रहपर है इनको मिला कभी ऐसी टोफी बेचे दुखान दाने नहीं हमेशा क्या हुआ आपको बना करके भी बनी बनाई वो लेकिया आता है और बनी बनाई आपको बेचता है तो अगर बैटे quantity परच और यहां पर quantity issued दी है तो यह question किस चीज़ का होगा इसका मतलब वो रो मेट्रेल की बात आप से बखा रहा है quantity production में इसू की जाती है manufacturing की केस में quantity production में क्या होती है इसू की जाती है चलिए फिलाल मैं आप से ले रहा हूं यहां पर बात मैं फिलाल quantity sold की बात कर रहा हूं ठीक अब यहां पर भी क्या होगा अरे बिटा यहां पर भी question हमें date बता रहा है और quantity बता रहा है क्या बता रहा है बुलो हमें बता रहा है question यहां पर किस date में और कितनी quantity हैं जो बेची गई लो बेटा डेट कौन कौन सी है जी question में बताएं दिसंबर पांच दिसंबर पांच में क्या क्या 500 quantity बेच दी फिर बेची जी दिसंबर 20 मतलब अगर मैं कहूं पिछली जितने भी classes हुई है उन सब में सबसे ज्यादा important class अगर कोई है जो पिछली सारी classes का लगबग लगबग रिवीजन करा देती है तो वह यह वाली question करने वाली class है आईए जी दिसंबर 29500 quantity आँ तो अगर मैं आप से पूछू बताओ बेटे overall कितनी quantity आँ दिसंबर में विकी तो आप बता सकते हो क्यों नहीं बता सकते हैं तो टोटली तो करना है पांच उच्छे ग्यारफ पांच सो 1600 quantity आँ है जो यहां पर विकी नेक्स्ट कि अब हमें क्या निकालना है closing inventory की कोस्ट को निकालना है और नए बच्चों को पैन रख देना है ठीक है दुरू सौरव बिल्कुल और बाकी बच्चे शुरू हो जाएंगे सार्थक बेटा वेटिंग लिस में जाना है एक तो वैसे लेट आयो जल्दी से यह बार स्वयम अंटू रितू जल्दी जल्दी यह बार चलो जी आओ बेटा अब देखो बच्चों हमें क्या निकालना है inventory की वेलवेशन आईए जड़ा नेक्स पेस पर मैंने मैंने लिखा बेटा क्या answer अब इस question को हमें क्या करना है बिटे कई मैथर से करना है कैसे कैसे जी इस question को हमें लगबक सभी मैथर से करना है पहला मैथर हम लगाते हैं कि फील लगना है कर निसी पाए कि hello लगना बिल्कु Coffee काहा से होगी सबसे लास्वाली पर्षेस से बिल्कु आते हैं लेकिन तरीके से कि यहां पर वहां पर पिरेड़िकल मेथा है आ ये शूरू है। पीत्चवल। और दूसरा मैthoughD हमे तो कौन से बटे पिरियोडिकल हमने जो लगाय था मै IPS CAN ठीक है अभी तक हमने question किया था किया था पिडे पियलिकर अ मैं पहले अभी कि मैं पहले इस question का solution फीफ्टो में AIG तो लीजे एस पर पिरियोडिकल मैथड ओफ इन्वेंट्री सिस्टम और इसके अंदर हम लोग लगा रहे हैं क्या लगा रहे हैं जी फीफो फार्स्ट इन फार्स्ट आउट पिरियोडिकल मैथड यह कहता है कि जी एक पिरियोड जब खतम हो जाए तो उसके एंड पे देखो एक साथ तठा बैट के देखो कि कितने की इन्वेंट्री बची हुई है अच्छा सर क्या मतलब भाई यह दिसंबर मंत में हाजी दिसंबर मंत में क्या सर बताओ सबसे पहले यह बताओ जो हमारी क्लोजिंग इन्वेंट्री की सबसे पहले बात क्या है बटे काएंगे और यह कैसे आएगी जी कोई बच्छा पैन नहीं चलाएगा अब जो पैन चलाएगा उसको रात को काली मता आएगी अजय पक्का पैन नीं चलाना पोविं चलाना ना नए बच्ची न बेटे कितनी quantity बची कोई बता सकता है हाँ सर बिल्कु बता सकते हैं सर इसमें क्या दिक्कत है opening में तो कोई quantity थी नहीं सर और 2600 पूरे दिसंबर में खरीदी और सोला सो पूरे दिसंबर में बेची तो बच कितनी गई जी बच कितनी गई एक हजार बच की बस इसी बात को वहां पर हमें ना एक्जाम में बिटे सिस्टमेटिकली लिख्या आना है प्रेजेंटेशन वाइज लिख्या आना है हाजी लो बेटा ओपनिंग क्वांटिटी निल परचेज परचेज़ दूरिंग दिसंबर बेटा चब्विसो क्वांटिटी खरीदी बच्चो माइनस सोल दूरिंग दिसंबर कितनी बेज दी जी सोलह सो क्वांटिटी बेज दी तो बच कितनी गई जी बच कितनी गई क्लोजिंग क्वांटिटी जो बच गई इन्वेंट्री की वह कितनी बच गई एक हजार क्वांटिटी बच गई नंबर एक बार क्लोजिंग क्वांटिटी में हम जब क्लोजिंग में क्वांटिटी में रेट लगा दें तो हमारी क्या जाएगी बुलो क्लोजिंग इन्वेंट्री की आप तो बस और रेट कैसे लगाना ऑजी फीफो के फीफो से स्टाओ फिस्ट वा तो जो बचा जो बचा वह कहां से बचा होगा जिए सर मैं बताऊंगा बताओ बेटे आजे जो बचा वो कहां से बचाओगा दिसंबर चार वाली परचेज में से दिसंबर दस वाली परचेज में से कि सब्सक्राइब यह है हमारे बैच का हिरा हाजी और बताएगा जी रीतु बताएगी जी रितु बोलो अगला नंबर रितिका तुम्हारा है रितु मैं वेट कर रहा हूँ हाजी बोलो बेटा रितिका तुम्हारा है वेरी गुट यह है अंसर बेटा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट अजे विए ज्यान तो जो बचा होगा वो तो लेटेस्स परचीज में से बचा होगा ना हां यह हुई ना बात बैरी गुट मैंने तुमसे गया दिसंबर चार या दिसंबर तस तो तुम इसी में घूमते रहे तो बेटे इधर भी तो सोचो ना कि बचेगा कहा से लेटेस्ट पर लेट आएगा ना एस पर फीफो मैं है कोई डाउट है कोई डाउट है कोई डाउट है हां दुबार और बता दो माते मैं सलवटे था मुझे पढ़ने पड़ते कोई बच्चे डाउट पूशने को प्यार में पूशा करो यहां तो चैट बोक्स भी ऐसा है तुम सीधा मेरे को आधर सकते हो नहीं किसी को हां वाक करना अब स्यधानी मतकरना तुर्ण दिखा दूंगा सारे बैचे सुनो ध्यांत से बेटे महें फस्टें फस्ता जो पहले आया वह पहले गया जैसे तुम लोग पेले आये हो तो पहले कुस्स का खतम होगा तुम लोगों का आप है यही तो सबसे बाद में खरीजी हुई थी ना बिटा तो क्वांटिटी कहां से बचेंगी सबसे लास्ट वाली परचेज में से आपका ध्यान नहीं था वरना ऐसा होई सब्सक्राइब की यूनिट है कि 47 रुपीज की यूनिट है पर बिटे क्या सारी इसी में से है कौणटिटि तो 1000 बची और वो जो जो क्वांटिटी थी वो कितनी है ब्लाद यह तो आठ सो है तो इसका मतलब पता है बाकी की दोसों क्वांटिटी यहां से ती कहां इन 200 वाली में से ती यानि कि 800 कॉंटिटी पर तो रेट लगेगा 47 और चो 200 कॉंटिटी उन पर रेट कौन सा लगेगा साथ आईये जी तो 800 पर तो लगेगा यह वाला और 200 पर लगेगा बिटे कौन सा साथ का तो मैं अगर आउंट निकालो यहां पर तो कैसे सीदी सी बात है एक तो है बिटे आठ सो कॉंटिटी यां और रेट है कितने का बिटे 47 का और कितनी 200 quantity यां और रेट है कितना बिटे 60 रुपे का 60 रुपीज कौन बताएगा जी कौन बताएगा इनकी अमांट को कौन बताएगा बिटा कोन है सबसे उश्यार बच्चा पहले वाले की 37600 ओके बाबू नेक्स्ट और दूसरे वाले की 12,000 बारा हजार टोटल बताओ 49600 कितना 49600 क्या मैं चलू आगे पका बेटा कितने जिसको नोट करने हो प्लीज नोट कर ले मैं वेट कर रहा हूं आपका कि आप इसको नोट कर रहे हूं लीजे में फुल स्क्रीन पर कोपी रिखा देता हूं ताकि आप लोग आराम से नोट करें अब मैं इसके आगे दूसरे एक्जमपल पर चलना मिटें दूसरे एक्जमपल नहीं मतला इसी एक्जमपल के सेकिंड पार्ट अभी जो हमने बात की फीफो मैथड के अंदर हमने बात की कौन सा सिस्टम है हमारा ये ये हमारा पिरियोडिकल कौन से वाला पिरियोडिकल जहां पर हमने देखा कि माल आया गया और एक निश्चित पीरिड के एंड में जाकर के हमने क्या इन्वेंटरी का वैलवेशन किया ठीक है जी आईए अब हम इसी कोश्चन को करेंगे अब हम इसी कोश्चन को करेंगे अब अब इसी कोश्चन को करेंगे फीफो मैथड होगा लेकिन इन्वेंटरी का जो मेंटेन करने का सिस्टम होगा पीरिडिकल नहीं पर्पीच्वलों ऑभी तक हमने देखा किसमें पिरिडिकल मैधड आप किसमें देखेंगे पर्पीच्वल होगा तो नेक्स पेस पर FIFO method in perpetual same question as per perpetual inventory system system अगर वो नोट नहीं करेंगी तो ज़्याद अच्छा रहेगा क्योंकि उनको फिर पूरी बात ना अच्छे से समझ में आ सकती है अच्छे सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब कोलंब किस चीज़ को पेटा यहां पे डेट्स पिर बिटे तो दूसरा कोलम होगा वह हमारा होगा यहां पे किसका कि नि कुन्म के बीटे हमारा डिसीट का कितनी क्वांटिटी हैं जो रिशीप्त हुई कि और उनका क्या रेट था और फिर मल्टिप्लाइब कर देंगे हम लोग क्वांटिटी में रेट की तो क्या जाएगा हमारे हाथ में बूलो अमाउंट आ जाएगी well is quantity rate और अमाउंट एसी रिसीब की तरह से क्या होगा बच्चो और प्यारे बच्चो इसूल क्या होगा यहां तो लोगा जैसा मैंने इस कॉश्शन वाना ड्रो मेटल होगा दीए शून रहीं कि फिर आज कितने के रेट वाली गई इससे क्या निकल का को स्थ और गोड अच्छा फिर लास्ट में जो बचेगी वह पैटे उसको हम क्या क्लोजिंग बल्कि इसको बैलन्स लिखेंगे जो बैलन्स बड़ी प्यारी बड़ी प्यारी प्रैक्टिस होगी इसमें अगर हम लोग सिस्टेमेटिकली चलेगे एक ही कोश्चन से सारे मेथड़ को में कवर करना है तो उमीद है सब बच्चों ने फोर्मेट को अच्छे से देख लिया है और उन्होंने इसको नोट भी कर लिया होगा बना भी लिया होगा यहां तक आईए जी अब यह देखो आगे बढ़ने से पहले पहले यह देखो कोश्चन में ट्रांजक्शन कितनी है क्या मतलब सर पता कि इतनी बार हमने परचीज किया तो हमें उतनी याटों में तो अट क्यात आ ही और जाहिए पांच-वार कि यह हुद्व लाइन वी ईंट्री के लिए चाहिए याट को डिजवाञ से पहले पिंड हैं यहेछ जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच बारतों बेटे हमने परचीज, छे, साथ, आठ, यानि कि टोटल आठ एंट्रीज हैं जिनका हमें ध्यान लखना है, आठ लाइने हमें चाहिए, ठीक है, और प्रेजेंटेशन का भी ध्यान लखना है, कि बीज मेना गैबी मेंटेन और प्रेजेंटेशन के साथ, तो यहां पर हमें प्रेजेंटेशन करते हैं ध्यान लखना है, पैटेश्मेंटेंगें जरूर करना है, तो मैं एक काम करता हूं, आपके सामने, फुल स्कीन पे ले आता हूं, थोड़ा सा, अभी हम लोग कैथे करेंगे, इस तरह से पढ़ें जिससे की आपको ज्यादा स्यादा चीज़ दिखाएंगे, नो बच्चो, कितनी लाइने हुई थी हमाई डिसाइड, आठ, सबसे पहली डेट कौन सी है, सबसे पहली डेट कौन सी है, जरा इनमें डेट का सिक्वेंस वो मैच कर लेए, सबसे पहले कौन सी डेट आएगी, द दिसमबर पाँच, यानि कि फिर यह वाले ट्रांसेशन होगी, क्रोनो लोजिकल ओडर, क्रोनो लोजिकल ओडर, दिसमबर पाँच के बाद में कौन सी डेट है, जो लेटेस्ट है, दिसमबर दस, यानि फिर यह वाली एंट्री होगी, क्योंकि बेटे डेट वाइज ही तो करेंगे फिर दिसंबर 10 के बाद में दिसंबर 11 के बाद में दिसंबर 19 के बाद में दिसंबर 20 के फिर दिसंबर 28 के लो आगे चलो फिर दिसंबर 29 के बच्चों वेरी गुड आरे वाह एक बच्चे ने तो मेरे को डेट भी स्वेम होगा यह हमेशा बेज़ता अंसर बहुत बड़े बेटा शाबाश आओ जी चलते हैं जी चलते हैं आओ बेटे सबसे पहले एंट्री कौन सी करोगे दिसंबर 4 की तो बेटे दिसंबर 4 को 900 कॉंटिटी आप 50 सुबह के इसाब से खरीदी कर दो बेटे फटाफट पोस्टिंग कर दो सबसे पहली डेट है हमारे दिसंबर 4 और क्या हुआ जी कितनी प्लाम के ना मोडान देते हैं सबसे पहला जो प्ली मैं वो किस चीज का क्वलम में कि ये प्लम है हमारा क्वानटिटी का फिर सरे रेट का फिर किसका बोलो बच्चोत थी ने जेख़एंक बात है कितनी कॉंटी बेघ जी कितने के रेट वाले गया कि उसकी और कितने जै अमाउंट quantity rate अमाउंट तो सबसे पहली जो हमारी डेट है वो है दिसंबर चार 900 quantity 50 रुपे के रेट वादी दिसंबर चार 900 quantity पचास रुपे के रेट वादी यानि बिटे कितने रुपे हो गए कोई बताएगा मेरे को है को बहुत बच्चा जो बहुत दिखाए पैतालीस हजार क्या दिसंबर चार में कोई और प्रांसेक्शन हुई क्या दिसंबर देखो दुरुवांसर दे रहा है वह बले फर्स्टाम आयों बागी बच्चे आंसर नहीं दे रहे हैं बागी बच्चे कहीं सो गए काई जी रितिका कि सिस्टी आर्यान सार्थक रितु महें का हूं बेटा गुड मॉर्निंग आओ जरा लो बेटे इसमें और कोई यहां पर एंट्री नहीं हुई जी इसका मतलब क्या है बेटा क्लोजिंग में इस डेट को जो स्टोक रहा हमारा वो 900 क्वांटिटी का रहा पचास रुपे वाली और बेटे 45,000 रुपे का क्लोजिंग इस डेट में कितना असान है पर पिच्वल मत तब लगातार हर डेट का तुरंट के तुरंट इन्वेंट्री मिंटेन है अपडेट नोट मत करो धूरू मैं पीडियाफ दे दूंग बाबू रितिका देखते रहे कि सर पूरा ध्यान रखते हैं हर किसी का यह अंटू ने तो आज तक मास में उता रहा चलो जी इधार आओ मेहक के माते पर सलवटे आ गई थी और मैं तुरंट समझ गया था कि मेहक का ध्यान बटक गया वरना ऐसा हो इन सकता मेहक ना समझे और तुरंट मेरे पकड़ लिया यह तो बीटे वीडियों होनों कि तुम्हें आपका ध्यान देखो जरा अगली डेट कौन सी है बच्चो अगली डेट है दिसंबर पांच तो दिसंबर पांच को क्या हुआ सर मेरा बड़े था नलायक दिसंबर पांच को बताओ क्या होगा बोलो दिसंबर पांच को क्वांटिटी बेची लो बेटा चलो जी दिसंबर पांच को क्वा बच्चों के पास भी कोपी में लिखा हुआ है बेटे 500 क्वांटिटिटी यां बेज दी तो परचीद में थोड़ना है कहां पहेंगी बोलो सेल में आएंगी फार्स एन फार्स पांसो नहीं थी चार सो थे या बत कर दी बेटे मैंने टीप की लिखाए बेटे ऐसा होई नहीं सकता देखो हां गुड मॉर्निंग इधर आओ देखो इधर अब बेटे 500 क्वांटिटी है हमने बीचे यहां पर तो कोई मैथड की जरूद भी नहीं पर फिर भी अगर लगाएं तो कोई बात नहीं तो कोई बचा हुआ है इस टोक में तो अभी तो खली है तो यानि कि 50 रुपे के हिसा चार सुप पचार सुपे के रेट वाली कितनी दीस अजार यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं बावू बटा एक ही इन्वेंट्री जो है एक ही गुट्स है एक ही बार पर चीज किया था उसी में से बिख रहा है अभी तो वह रिट जाएगा ना नहीं हम बेचने किने की कोस्ट वाला माल बेचा कितने की कोस्ट वाली इंवेंट्री नीकालनीEd तो इन्वेंट्री तो हमेशां सब्लेंट तो हм. अलगू यह रही होगी लेकिन वोग् Boy did जैसे सी बात है आप बात है दिसम्बर दस की दिसम्बर को क्या हुआ चार सो क्वांटिटीन ही पच्पन के रेट वाली अधिसंबर 10 के डिसम्बर जस है ईस क् workshop क्वांटिटीन हां थोड़ा बढ़े था थोड़ा था चार्पन dioP智 मैंने बच निडि़िए ऑए तो जो नहीं देगा उसकी डंट जाता पड़ेगी ओ कि वेटे क्या मने इस लेट को माल बेचा लडी बोलो सारे बच्छे क्या में प्रचा नहीं बेचा नहीं बेचा जी तो मैं हमने बटा कि इदर में कितनी बचेंगी कॉएंटी भापर इंवेंट्री में कि अंटू उधर को मुग करके पढ़ रहे हो इदर मुग करके बढ़ो देखो आरियन सोने लगा है आरियन बताओ जुल्दी कितनी क्वांटिटी बची राट सो ऐसे नहीं बोलना ऐसा बोलना है सर चार सो तो बची हुई हैं पचास वाली तो बेटे हमें ना इन्वेंटरी मिंट्रिन करना है क्यों कि यहां पे मैथड है वह मिंटेन रखना है फरस्ट इन फरस्ट अउठा ना माभू तो हमें क्या करना हो सारी क्वांटिटिएं का अलग अलग सापने दाब रखना पड़ेगा अगली डेट क्या है हमारी दिसंबर 10 क्या हुआ जी 400 क्वांटिटियां और हमने खरीब ली बच्चों प्यारे प्यारे बच्चों ग्यारा इसमबर ग्यारा लो भई दिसंबर 11 यह तो दिसंबर 11 को हमने 300 क्वांटिटिय खरीदी 55 रुपी के रेट वाली तीन सो क्वांटिटियां खरीदी यह भी 55 रुपे के रेट वाली हाजी कितना हुआ जी सोला पान सो वेरी गुड़ सोला हजार पान सो क्या हमने इस डेट को कोई क्वांटिटी बेची नहीं जी सोरव कह रहा है सारव मैं बताऊंगा सोरव बताओ जिल्दी से क्लोजिंग में कौन-कौन से स्टोक हो गए थे सोरव सो गया सो गया सो गया हजी द्रू बोलो बिटा और देसेंबर फाइफ के वेरी गुड और ये तैंगे प्रेंड वेरी गुड फिफ्टी फिरेट के और देसेंबर एलेवन के ये बार ये कितने के 16,500 के अब नम हाजी बिटा जिसका रेट 55 हों धोलों को साथ में लिख सकते हैं अब उपर मैं जान मुझके ने लिखा रहा है वह ना पता कि कहीं पर रेट अलग होगा ना तो बच्चे लिखेंगे निकों नलाइक ही ना करते कि बिजह इस चीज़ कर रहे हैं इधर ध्यान रखो बेटे जल्दी से बताएंगे अगली डेट कौन सी है बच्चों अगली डेट कौन सी है देसंबर 19 को क्या हुआ कितने के रेट वाली साथ रुपे कि रेट वाली क्या है कि है Kiran Carl घणербटेटनट को कौनंटी आजीनाना अब ये ऑब रक कह रहा संथ मैं बताऊंगा ब्लाष ओं रहुं है जल्दी वह लू अ कि माना जाएगा की सोस्व गया कide च्लिख दोसो एक तो बची है कि साइड डिटेल जी वाइट कि किसी का भी नंबर आ जाएगा ज्यान लगना सब तयार है बेटा माइक बंद कर लो सार्थक बताएगा अब अभी डांट लगेगी बेटा जल्दी बोलो सार्थक वाली हां बता टोटल क्वांटिटी कैसे लिखू में यहां पर चृचार-षार्ण-फप्चासवा खाञचव होदिशा 5投 065-210onds या比較 बतानी रहा था या रुक भूख रहा वावा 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 वाव ऑ अओजी वेरी गूड कि येस बहुत अच्छान साथ एंटर वेरीुड बूलो कितना 260 वाले 20,000 22,000 16,500 और कितनी 12,000 आओ बेटे इसी का नाम है परपिच्छल परपिच्छल मत्थब लगा अथार लगा अथार इन्मेंटरी को मेंटेन करना एक एक चीज बिलकुल डिटेल में सेपरेट सेपरेट मेंटेन करना अगली डेट कौन सी है सार तक बोलो जलती है अगली डेट है मारी 20 दिसमबर 20 चलो जी दिसमबर 20 को क्या हुआ यह बताएगा आजय बोलो बैटा दिसमबर 20 को क्या हुआ अजय क्या हुआ यह वह चली गई है क्या हुआ जय वह चली गई है बताओ बैटे अजय फर्स्ट इन फर्स्ट आउट से कौन सी क्वांटिटिया पहले जाएंगी अब यह बताएगा कौन रिथी का बोलो रिथी का रिथी का बोल बैटा सब्सक्राइब चार सो दो पचांस वाली गई और दो सो गई सबसे पहले कौन सी क्वांटिटी है जो आई थी का रिथी का दुबारा बताना सब्सक्राइब चार सो पचास वाली अच्छा और दो सो पच्पनवाली अभी रुको हाँ चलो यह बताएगा कौन यह बताएगा यह सिस्टिक आ गई आज पकड़ मी नहीं आई यह शेतान चलो तेखा मैंने पहले का था इनको पूरा झाल रहते ही वहत दूर-दूर हैं कितने दूर panda हना कि और पूर यह यह रहते बहुत दूर-दूर दूर रहें लेकिन यह दुने पता रहता है कि सामने दिवार को चलो बई बताओ स्वयम अब तुम्हारा नंबर बेटा इसमें नंबर वन नंबर टू कुछ नहीं सबसे पहले वाले में से अरे बेटा जब 600 यूनिट बेची हैं तो वह अफकोर्स कहां से गई होंगी इसी में से गई होंगी परस्ट इन परस्ट आउट रितिका समझ में आई गल्ती क्या थी हमारी आजे दोनों बच्चों को गल्ती समझ में फ़र्स इन फ़र्स आउट पांसो यहां पर है नहीं बिटा बिल्कुर सही हो 400 यहां से यूर राइट यूर राइट बिटे बाकी बच्चों को समझ में आया बिल्कुर सही का पांसो तो पहले जा चुकी है सिरियसली मुझसे कलती थी ऐसा नहीं मजा कर रहा हूं आउ जरा अब जरा देखो इदर 400 यहां से कई 400 क्वांटिटिया कहां से गई बिटे यहां से गई वेरी गुड बिटा और कितने के रेट वाली बोलो 50 रुपे के रेट वाली यानि मैं कह सकता हूं बिटे 20,000 अगली क्वांटिटी बताओ बिटे 200 क्वांटिटिया कहां से गई होंगी नेक्स वाली परचेज में से शाबाश लो बेटे यहां पर हैं कितनी चले गई 200 ऐसे जाकर के टोटल 600 क्वांटिटियां बाहर गई ऐसे जाकर के टोटल कितनी 600 क्वांटिटियां बाहर गई 200 गई 55 रुपे के रेट वाली यानि कि 11,000 अब मुझे बताएगा कौन सोरब बताएगा नहीं सोरब तुमारा माइक में दिखके देना बेटा चलो अब मुझे आजय बताएगा आजय बोल बेटा जल्दी कितनी क्वांटिटी बची और कितने के रेट वाली सब बच्चे तयार रहें किसी का भी नंबर आजाएगा अब बोलो बेटा क्लोजिंग स्टोग में जो क्वांटिटी बची वो कौन-कौन सी बची अजय है सबसे पहले तो 900 में से 500 तो यहां चली गई ओके अब इसमें से बिटे 400 यहां पर चली गई तो मैं कह सकता हूं 900 तो कोई क्वांटिटी बची नहीं होगी चलो यहां तक बात समझ में आ गई अब लगाते हैं अगली वाले कॉंटिटी का हिसाब बचा अब इस चार सो में से कितनी गई यहां पर बचा 200 अजय कि 400 में से कितनी गई यहां पर 200 तो यानि कि क्लोजिंग स्टोग में सबसे पहले तो इसमें से 200 बचेंगी सबसे पहले तो इसमें 200 बचेंगी ठीक है जी अगली बात मैं अभी क्लास में हूं क्लास के बाद बात करता हूं जी आप से ना जी बैटे इसमें क्वांटिटी जो बची 200 क्वांटिटी यहां से 400 में से बची हूंगी पूरी तरह क्लिरटी है प्लीज बिटे नया बच्चा कोई भी पैन मत चलाना क्योंकि उन बच्चों ने पिछली चार क्लास नहीं यह रखते हैं इसलिए मैंने रोका कभी कभी हिसाब बना फस जाता है बच्चोंगा समझते तो सारी है लिखने में उनका दिमाग बीजी हो जाएगा तो समझने से स्किप कर रहे हैं तो मैं कह सकता हूं एक तो जी यहां पे 200 क्वांटिटी यह बची हुई है इन 400 में से अजय कितने रुपे के रेट वाली अजय कि तरदा 55 55 रुपे वाली अब सार तक बताएगा सार तो साथ तीन सो बची हुई है पच्पन वाली मुझे लगा है साबून का नाम बता रहा है जैसे 500 बच्पन होती थी ना तो सो और साथ पक्का और तो कोई क्वांटिटी नहीं बची है न में बची है न में बताओ बेटे मुझे अमाउंट बताते चलो एक बार 200 इंटू 55 क आगली बात बारह हजार 12000 वेयरी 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 सारे पट्चें बचेश और बचली क्हों तरफो डिशंप ना तो दिसम्बर 28 को क्या हुआ परचेज की सेल हुई कितनी क्वांटिटी बेटा एट हन्डर क्वांटिटी हैं जो परचेज हुई कितने के रेट वाली बैटा अमाउंट बता हुँ 37,600 है जी 37,600 क्या इस डेट में कोई भी क्वांटिटी सेल हुई थी बेटा नहीं ना ओके आईए अब मैं आपको एक छोटाता तरीका बतातों बड़ा अच्छा कई पर जैसे हम लोग हिसाब लगाने लगते ना उपर से एरो निकालने बढ़ रहते हैं ना आपके लिए सबसे अच्छी बात आप यहां से उपर का कोश्चन तो भूल जाओ आपने इन्वेंटरी रिपोर्ट कर रखी है आप गोर से देखो बेटे यह आपने ओलडी सिक्व में अच्छा आप कीजिएगा वैसे लेकिन आपको मैं कुछ शोटकट टिप्स रिता हुआ यहां पर जिसे आप एक्जाम में कभी ना फसे अगर आपने इन्वेंटरी को इस तरह से मेंटेन किया जैसे मैं प्रेजेंटेशन वाइस करा रहा हूं तो आप कभी भी खता नही यानि कि जब भी अगर कोई नया इशू हुआ तो पता है सबसे पहले कौन सा इशू होगा यह वाला दोस्तों इशू होगा है ना है कि नहीं यह आओ बेटे आगे की बात करें अब हमारा जो इन्वेंटरी का सिस्टम है उसमें कितनी इन्वेंटरी हो गई सबसे पहले तो स दोला हजाद पांक सो फिर हमारी जो तीसरी इन्वेंटरी है वो कौन सी होगे बिटा दोसो साथ रुपे की बारह हजार मतलब पिछली डेट में जो थी सो थी एक नई इन्वेंटरी और हमारे सा नहां पर जुड़ गई है नंबर पोर एट हंडर्ड क्वांटिटी 47 के तो एक बार मज़ा जाएगा अगर आपने की खुद एक बार मैं वेट कर रहा हूं झाल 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 हो गया एक बच्चे का अंसर आया की हो गया अब बच्चों मुझे बताओ दिसंबर कौन सी डेट है यह बताओ दिसंबर टॉंटी नाइन को क्या हुआ यहां पर बताओ सोल्ड सोल्ड ओके सोल्ड हो गया जी कितने क्वांटिटी हैं जो हमने बेची 500 तुम करोगे तुम्हें आएगा मैं करों मुझे बताओ बेटे 500 फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के इसाफ से कौन से वाली है जो सबसे पहले बेची दोस्तों पच्वन वाली और 305 वाली वेरी गूट देखो बिटा यह मैं आप से कह रहा था कि आप उपर से अपने लिए ध्यान रखोगे इससे बढ़िया क्या है आप पहले से सबकुछ आपके न जस्ट इसले वाली स्टेज पर आपने जो मेंटेन कर रखा है आप वही से इस काम को आराम से करने दोसों तो यह वाली और फिर तीन सो गई यह वाली कि कह जी मैं इनी को लिखने वाला हूँ यानि जो बचेंगी वो भी मेरे को पता चल गई यह दोनों हमारी यहां पर बच जाएंगी क्लोजिन स्टोप में सी तीसी बात है है नहीं देखो कितना असान आओ बैठा लो जी तो सबसे पहले गई जी दोसो यह दोसो क्वांटिटियां गई पचपन रुपे के रेट वाली ग्यारा हजार रुपे के मौल फिर गई जी कौन सी तीन सो और इनका रेट क्या था जी इनका रेट था पचपन के हिसाब से 16,500 पूरी निकल गई जी मज़ा तब आता जिए बिन में से कुछ रह जाती है यह आगले वाले कुछ थोड़ा था ले जाती है यानि कि क्लोजिंग स्टोप में जो बचेगा वो क्या बचेगा जी हिसाब कि आप यह नंबर एक एक तो बचेंगी जी बिटे 200 कॉंटिटियां कितने के रेट वाली साथ रुपे के रेट वाली 12,000 रुपे का स्टोप और दूसरा बचेगा जी हां पर कौन से वाला यह 800 कॉंटिटिया बचेंगी 47 के रेट वाली 37,600 कह दो कि तुम्हें समझ में आ गया अगर सभी बच्चों का ओके है अगर कोई डाउट है तो वो डाउट बेजो अगर मैं इन दोनों का टोटल कर दूं यहां पर तो मेरा क्लोजिंग इवेंट्री भी रहात में आ जाएगा येस साथ और दो नो तीन और एक चार यानि 99,600 का मेरा जो स्टोक है वो मुझे मिल गया तो एज पर पर पिच्चर सिस्टम मेरा कितना आ रहा है वेटे 49,600 और पता है यही मेरा पीरिडिकल से आया था तो पर पिच्चर और पिरिडिकल दोनों में आप बच्चों लोगों को अंतर समझ में आया पर पिच्चर और पिरिडिकल में इंवेंट्री पता चलता है नेकिन अमांट दोनों की सही आती है अगर हमने सारी चीजे अपडेटीड रखी कि अंटू ओके हैं कि बोलो ना कि देखो कॉंपनी कौन सा मेंटेन करेगी अंटू आप जो भी करते हो आपको पता होगा थोड़ा सा आप कोडिट पर जाते हो ना तो आप सूचके देखो कोई भी जो ओर्गिनेजेशन है वो कौन सी inventory सिस्टम को follow कर सकता है जो उसके budget में हो जो उसके budget में हो अगर वो daily का इसाब किताब रखेगा तो उसको एक बंदा वहाँ पर रखना पड़ेगा जो daily का inventory वहाँ पर maintain कर सकता है ओल अगर मान लिया ऐसा हुआ कि बैख हमारी organization की आमधनी तो कम है और हम उसमें कर च हम एक अलग से परसन रख सकते हैं अगर हमारा इंवेंट्री बहुत ज्यादा होगा तो हमें रखने पड़ेगा तो यह स्टोर लेजर सिस्टम मतलब परपिचोल वाला सिस्टम बड़ी और सेमी आएगा तो इतना मैनत करें क्या दर करें बहुत अच्छा पॉइंट तुमने उठाया लेकिन यह सेम आतो रहा है लेकिन आप सोच के देखो जरा अगर मालें बीच में कुछ क्वांटिटियां गायब हो जाएगे तो पता है हमारी कोस्ट वुट सोल भी सही नहीं आईगी पता है आव मैं दिखाता हूं जरा सारे बच्चे दरध्यान देंगे बेटे सारे बच्चे दरध्यान देंगे बहुत अच्छा पॉइंट उन्हों उठाया है मैं आप से पहले बात करता हूं पीरडिकल में बैटे हैं यहां पे हमने क्या निकाल बता व्лов तो नने स्टू के हमांट निकाल दी अगर मैं आप से पूछ screw क्या की बेटे ह्प मुझए को स्टौ बुट सोल बटाएएuct क्या आ आप बता सकते हैं बिलकुँ क्या कहोगी। देखों आप यह कवले है opening श पिलस पर चेट涵 conditions प्लस direct expense जो यहां पे है नहीं खकर देंगे और उस मैं से हम ढटादंगे जी क्या ढटाद बाद जी क्लोजिंग श्री में कि वेले पिल्कुल बताए जी बिल्कुर बताए साल भर की जो पर्चेज की अमाउंट है वह हम यहां से पता चल सकते हैं इन सब का अगर मैं टोटल कर दू कि साल भर की पर्चेज मेरे हाथ लग जाएगी बैटे बताएगा कोई मुझे इसका टोटल अमाउंट टोटल रिसीट वाले का टोटल करो चारे बच्चे या मैं करूं वावा फीस तुझे दिये वह टोटल हम करें है वह बच्चों यह कह रहो क्या जल्दी बताओ टोटल बारह हजार सोला पांसो बाइस हजार पैतालिस हजार तो बेटे टोटल परचेज हैं हमारी एक लाख तैंतिस अजार एक सो variety साल भरकी हमारी कितने की मीटा एक लाख तैंतिस अजार एक सो बटे कोई डारेट एकस्मेंस तो इस कॉश्चन में नहीं दे रख्खे हैं किया क्लोजीं स्टोक है हमारे पास तो बताओ बेटे को स्टोफ गुड्स ओल कितने की एक टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तिरासी जर पान्सों की कि आए बेटे हमारी को स्टोफ गुड्स सोल पहले मुझे इतनी बात बताओ पक्का ठीक है आपने पता क्या किया देखो यहां पर क्लोजी स्टोफ निकाला को स्टोफ गुड्स ओल लागे एक बात और करते हैं इधर क्या यहीं को स्टोफ गुड्स ओल्ड यहां से डारेक्ट निया जाएगी अगर पच्चीजार को में जोड़ दूं वीस हजार और ग् पहां पहां एक कि म क्यों खिखें अर्ण मऄक्ञाएग। कि साट कि तिरासी पांसो क्या है बता बटा इसर वाला वाला क्या सेश प्राइस है इस तोटल सेश वाला कोस्ट और वूड्स तोल में कह सकता हूं जो भी हमने सोल्ड की यूनिट उनकी क्या कर लिए हमने कोस्ट जहां पर जोड़ लिए साल बर बना दिसंबर की पूरे दिसंबर की तो हमने इसका टोटल किया तो हमारी क्या की बिटे कोस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गई अंटू यहां तक ओके है अब सारे बच्चे उस कुर्शन का जाए मेरे को मैं सेकंड में पर्पेच्वल में क्या अब अगली बात सुनों अंटू तुम्हारा डाउट था बाकी बच्चे भी बहुत ध्यान से सुनें अगर ऐसा होता अगर ऐसा होता क्या होता सर्थ बीच में कहीं एबनॉर्मन लोस हो जाता क्या हो जाता बीच में कहीं कैसे चोरी हो जाती मैं यहां पर बात कर रहा हूं मालने यहां पर बटे एबनॉर्मन लोस हो जाता आंग लग जाती चोरी हो जाती बेटे बताओ क्या वो क्लोजिंग स्टोक बसता सारे बच्छे बथे वताएगे और वह बचे का से जिनके आपर बहुत सारी होती है वहां पर स्टोर लेजर ही काम्याब है वरना प्रोड हो जाएगा और यहां से यह से अबनुमलोस होता ही चला जाएगा रोज चोरियां होगी जब बड़ी और्गेनेशन होगी आप छोटी और्गेनेशन की बात करो चोटी और्गेनेशन इस चीज़ का खर्चा उठा नहीं पाती इसलिए उनके ट्रांजक्शन भी कम होती है तो वह क्या करती है पीरिडिकल अडॉप करती है जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे क्या सब बच्चों को यह पूरी बात समद में आ गई है अगर हम इन्वेंटरी सिस्टम मेंटेन कर रहें डेली वाला पर पिच्छल वाला तो फ्रोड हमारे पास में तुरंत इमीडियेट इमीडियेटी पकड़ में आ जाएगा जैसे अगले दिन की इन्वेंटरी से फिछले दिन की मेंटरि को मिच किया जाएगा तो देखा जाएगा चिजों का कि सेल तो इतनी हुई नहीं बिलो को में तो क्या वह तुरंद के तुरंद हमें फ्रोट पकड़ में आ जाए लेकिन अगर प्रिडिकल वाला सिस्टम है वहाँ जरूरी नहीं है कि फ्रोड पकड़ में आ जाए वो सकता है वह उल्टा उसकी सीओ जीएस का पार्ट बन जाए क्योंकि यहां पर को सो गुड्सूल कैसे निकलेगी बिटे क्लोजिंग स्टोक को सीधा सीधा घटा करके बास समयारी अंटू आईए मैं हाँ मैं आगे बढ़ता हूं अब आज के लिए आपको ना होमवर्क दिरहों में सेम इसी कोश्चन को आपको करना है जो मुझे पता आप नहीं करोगे पूरा यकीन है पूरा यकीन है डांट वरी लेकिन मैं कराऊंगा क्लास में तो क्लास में सारे ही कराऊंगा यह बैच जो अपना चल रहा है वो तुम्हें बता है कि नो होमवर्क बैच चल रहा है होमवक देता जरूर हो नहीं कराता खुद हो अगली क्लास आप ध्यान देना इस चीज़ पर लीफू लास्ट इन पस्त आउट से आपके लिए हो सके तो इसको सिंपल एवरेज और वेटिद एवरेज से भी करना ना क्योंकि यही कोश्चन में पहले सब मैथड में लगाऊ होगा क्योंकि इस कोश्चन को आपको एक्जाम में अगर आपने यह कोश्चन रिवाइज कर लिया तो आपका फूरा चैप्टर रिवाइज होगा है ठीक है जी और कोई डाउट किसी बच्चे को पूछना हो इसकी रिगार्डिंग इस चैप्टर के रिगार्डिंग पका तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं रिकॉर्डिंग वाले बच्चों के साथ से तो ग्लास ओवर है जी